नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel A K diaries में, जहां मिशन वेरियस Competitive Exams के तहत जो है जनरल या बेसिक English Grammar जिसको हम बोल सकते हैं उसको हमने स्टार्ट किया है। और कल हमने एक Tense टॉपिक लिया था। Tense इसलिए लिया था क्योंकि ये फाउंडेशन है, ये आपका बेस है। अगर आपको English Grammar जो है वो ढंग से सीखना है, ढंग से लर्न करना है, अटैम्प्ट करना है Competitive Exams में, तो कल हमने प्रेजेंट Tense आपका डिस्कस कर लिया था। आज हम बचा हुआ पास्ट और फ्यूचर Tense डिस्कस करेंगे और लास्ट में फिर जो है एक क्विक रिवीजन लेंगे जिससे कि हमें चीज़ें और ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आ जाएंगी। तो आइए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। दोस्तों आगे चलने से पहले हम एक क्विक रिवीजन करते हैं। आज हमने देखा था tense. What is tense? Tense is action of time. जो हमें टाइम का एक्शन बताया उसको हम Tense बोलते हैं। तीन टाइप के होते हैं main, present, past and future. इनके सब टाइप्स होते हैं present indefinite, continuous, perfect and perfect continuous, same as for past and future. अब गाइस आगे देखते हैं कि इसमें जो है वो आपका अलग अलग चीज़ें क्या होती हैं। गाइस प्रेजेंट इंडेफिनिट की पहचान कैसे करेंगे? ता है, ते है, ती है, ता हूँ। हेल्पिंग वर्ब रहते हैं डू और डज। मेथड क्या रहता है? सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। ये आ गया आपका जो आपके फर्स्ट पर्सन आ गया, सेकंड पर्सन आ गया, प्लूरल होगा। अगर सेम आपके पास जो है थर्ड पर्सन सिंगुलर नाउन है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की first form plus S E S और साथ में ऑब्जेक्ट। हेल्पिंग वर्ब क्या रहते हैं इसके? Do, does. और जब आपका डू और डज लग गया तो आपका जो है क्या हो जाएगा, आपका एस या ई एस का कंसेप्ट जो है वो टोटली ख़त्म हो जाएगा। अब आगे देखते हैं थोड़ा सा आपके थर्ड पर्सन में देखते हैं क्या क्या होता है। सिंगुलर आपकी स्क्रीन के ऊपर है he, she, it, Ram, Ritu, cow, boy, girl, and plural है they, their, Ram and Shyam, Ritu and Reema, cows, boys, girls, जिसको आप बहुवचन बोलते हैं प्लूरल। और सिंगुलर जो है वो आपके एक वचन, जो मतलब एक वचन की का आभास देंगे आपको, उसको आपने सिंगुलर में लेके चलना है। अब नेक्स्ट देखते हैं, क्विक रिवीजन एक बार कर लेते हैं। आपका जो है प्रेजेंट कंटिन्यूअस Tense, जो ये जो है गाइस ये आपका कंटिन्यूटी को दर्शाता है, मतलब काम जो है वो आपका लगातार हो रहा है कंटिन्यूटी में। अंत में पहचान रहा है, रहे हैं, रही है, रहा हूँ आदि आते हैं। हेल्पिंग वर्ब होते हैं is, am and are. Am का कंसेप्ट आपका सीधा सा खत्म हो गया कि एम लगेगा सिर्फ और सिर्फ आई के साथ। अब हम एम को कर देते हैं एलिमिनेट। Is किसके साथ लगेगा? जो आपके थर्ड पर्सन होंगे सिंगुलर, एक वचन के साथ इज और बहुवचन के साथ लगेगा आपका आर। और आई, यू वगैरह के साथ भी आपका जो है, आई के साथ आपका एम लग गया, यू के साथ आपका लग गया आर, जो आपका सेकंड पर्सन है। फर्स्ट पर्सन के साथ जो है एम लग गया, लेकिन वी के साथ भी जो है वो आपका आर लगेगा, क्योंकि वी जो है वो बहुवचन में आता है। नेक्स्ट चलते हैं आपका प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस की तरफ, सॉरी प्रेजेंट परफेक्ट Tense देखेंगे हम पहले। वाक्य के अंत में चुका, चुके, चुकी, ये चुका हूँ आदि आते हैं। क्या रहता है इसका? सब्जेक्ट, हैज़, have, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म और ऑब्जेक्ट। गाइस जो आपका कंटिन्यूस Tense था जो मैंने पीछे बताया उसमें आपकी वर्ब की जो है we one के साथ फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G लगता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G आएगा और जो आपका परफेक्ट Tense है उसके साथ आपका आएगा third form of verb. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर, सॉरी आपका जो है वो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस Tense जिसको हम बोल सकते हैं। इसमें जो है आपका थोड़ा सा ये लॉजिकल रहता है, थोड़ा सा इसमें आपको ध्यान देने की ज़रूरत होती है। वाक्य के अंत में समय के साथ रहा है, रहे हैं, रही है, रहा हूँ आदि आते हैं। समय के साथ ध्यान दीजिए, टाइम के साथ। इसका क्या होता है देखिए, सब्जेक्ट हैज़ हैव इनके साथ लगता है बीन, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ I N G, ध्यान रखिएगा we one के साथ हमने लगाना है I N G, object लगाना है, ऑब्जेक्ट के बाद सिंस, फॉर और टाइम। अब कल मैंने आपको बताया था कि सिंस और फॉर का यूज़ जो है वो कैसे होता है। देखिए एक सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम के लिए आपका क्या आएगा, since. Certain point of time के लिए सिंस तथा अनिश्चित पीरियड मतलब अनिश्चित समय के लिए पीरियड ऑफ टाइम के लिए आएगा फॉर, जैसा हमने कल देखा था। अब देखिए पॉइंट ऑफ टाइम निश्चित क्या रहता है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है आपकी पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, पीरियड ऑफ टाइम के लिए। पॉइंट ऑफ टाइम क्या रहता है, मॉर्निंग हो गया, नून हो गया, इवनिंग हो गया, हमें पता है कि सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम है। मॉर्निंग सुबह ही होगी, ऐसा नहीं कि रात को हम मॉर्निंग बोलेंगे। जस्ट लाइक 1984-5 जो आपके ईयर्स होते हैं या आपके संडे मंडे आ गए, ये आ गया आपका एक accurate point of time. Next चलते हैं पीरियड ऑफ टाइम की तरफ। पीरियड ऑफ टाइम क्या रहता है, जैसे 2 घंटे, 5 दिन या आपका 2 महीने, ऐसे ऐसे आ गया कि उसका आपको सर्टेन पता नहीं है कि कब से शुरू हुआ वो। आपको 2 महीने तो उसने बोल दिया, लेकिन वो पिछले साल के भी 2 महीने हो सकते हैं। अब गाइज नेक्स्ट चलते हैं हम पास्ट Tense की तरफ। पास्ट इंडेफिनिट Tense, ये जो है ये मतलब जो आपने पास्ट में या भूतकाल में कोई कार्य हो गया है ये उसको व्यक्त करता है। पहचान क्या रहती है, वाक्य के अंत में ता था, ते थे, ती थी या आ ए ई। गाइस ध्यान रखिए आ ए ई आता है या क्या होता है, ता था, ते थे, ती थी या आ ए ई। अब गाइस यहाँ पे मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ, नोट डाउन करते चलिएगा प्लीज़ और वीडियो को स्किप मत करिएगा, ध्यान से पूरा देखिएगा। क्वेश्चन जो आपके आते हैं, जो आपके Competitive Exams में पूछे जाते हैं, वो मैक्सिमम पास्ट Tense से पूछे जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये Tense जो है वो सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। क्यों? इसमें जो है अगर आपका सिंपल सेंटेंस रहेगा तो उसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म रखेगी। जैसे गो की होती है गो वेंट गॉन, तो यहाँ पे आएगी सिंपल सेंटेंस में वेंट। और जो आपके अगर बात करें आपके नेगेटिव इंटेरोगेटिव या इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव सेंटेंसेस आते हैं तो उनमें जो है हेल्पिंग वर्ब लग जाता है did. अकॉर्डिंग नेगेटिव होगा तो नॉट लग जाएगा और इंटेरोगेटिव होगा तो पहले आ जाएगा डिड। जब लग गया तो डिड जो है वो आपकी डू की सेकंड फॉर्म है इटसेल्फ, do did done. तो जब आपका डिड लग गया तो क्या होगा, इसके बाद जो है आपकी हम जो है वर्ब की सेकंड फॉर्म को ख़त्म कर देंगे, इसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे। ये मैं आपको एग्जाम्पल के साथ समझाता हूँ। देखिए ध्यान दीजिए एक बार फिर से, सिंपल सेंटेंस होगा तो आपका क्या आएगा, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की आपने लगानी है सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। यह आ गया आपका सिंपल के लिए मेथड। अब देखते हैं अगर आपका जो है वो, अ, हम देखते हैं कि अगर आपका नेगेटिव सेंटेंस आया तो सब्जेक्ट के साथ हम लगाएंगे did plus not और उसके साथ आएगी वर्ब की first form plus object. Same interrogative होगा तो डिड पहले आ जाएगा, उसके बाद आ जाएगा आपका सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट और साथ में साइन ऑफ इंटेरोगेशन। और अगर आपका इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव रहेगा तो पहले आ जाएगा did, helping verb आपका प्लस सब्जेक्ट, इमीडिएट सब्जेक्ट के बाद एकदम से नॉट आ जाएगा, उसके बाद आ जाएगी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट और लास्ट में साइन ऑफ इंटेरोगेशन लगाना ना भूलें। अब देखते हैं ये होता है राम स्कूल जाता था, राम स्कूल गया। अब मैं आपको यहाँ पे एक और चीज़ सिखाता हूँ, यही सिखाना ही बोलूँगा, बताता हूँ। अब देखिए राम स्कूल जाता था तो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या हुआ, कर्ता क्या हुआ, कर्ता आया आपका राम, कि जो सब्जेक्ट है, जो काम कर रहा है, स्कूल जा रहा है, लेकिन कौन जा रहा है, राम। जो हमारा फॉर्मूला है सब्जेक्ट वर्ब की second form plus object. Object का मतलब है कि क्या, क्या हो रहा है, ऑब्जेक्ट क्या है, हमारा टारगेट क्या है, किस काम को हम कर रहे हैं। राम करता कौन है, राम। राम क्या कर रहा है, जा रहा है, ये आ गई वर्ब, वर्ब आ गई जाना, क्रिया, क्रिया, काम क्या कर रहा है वो जा रहा है, लेकिन ऑब्जेक्ट कहाँ पे जा रहा है, हमारी डेस्टिने-, डेस्टिनेशन क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है, वो है हमारा स्कूल, ठीक है। राम क्या कर रहा है, राम आ गया सब्जेक्ट, स्कूल आ गया ऑब्जेक्ट और जाता है आगे वर्ब। अब आपको जो है ये बनाना इजी रह जाएगा, सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और वर्ब। तो देखिए राम, आर एम राम, जाता था, जा, जाने को क्या बोलते हैं गाइस, जाने को बोलते हैं गो। तो गो की इसके लिए आपको वर्ब की थ्री फॉर्म्स भी लर्न होनी चाहिए, उनके ऊपर भी मैं आपको एक वीडियो बनाऊंगा, उसकी मैं आपको एक शॉर्ट फॉर्म दूंगा जो आपकी सिलेक्टेड रहेंगी, उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। Go, went and gone, go went gone में आ गया आपका, तो यहाँ पे आएगा आपका राम वेंट टू स्कूल। देखिए वेंट के साथ हमेशा लगती है प्रेपोजिशन टू, यहाँ पे आपको प्रेपोजिशन भी सीखने को मिल रही है। प्रेपोजिशन वेंट के साथ कौन सी लगती है, टू। नोट डाउन कर लीजिए, बहुत बार पूछा जाता है कि वेंट के साथ जो है आपको सेंटेंस ऐसे दिया होगा कि ही वेंट ब्लैंक डेली, उसमें आप, आपको जो है वो बहुत सारे ऑप्शन दिए होंगे, लेकिन वेंट के साथ हमेशा जो प्रपोजिशन आपने यूज़ करनी है वो आपने यूज़ करनी है टू की, टू जो प्रपोजिशन है उसी को जो है वो आपने यूज़ करना। नेक्स्ट देखते हैं, मैं स्कूल जाता था या मैं स्कूल गया। सब्जेक्ट अब आपको पता लग जाना चाहिए, सब्जेक्ट कौन है, करता कौन है, काम कौन कर रहा है, मैं। क्या आ गया मैं, सब्जेक्ट। काम क्या कर रहा है, जा रहा हूँ या गया, ठीक है, जा रहा हूँ, ये आ गया हमारा वर्ब, क्रिया। और ऑब्जेक्ट क्या है, डेस्टिनेशन क्या है, कौन सा लक्ष्य है हमारा, स्कूल। तो I go went, I went to school. Same, Rama एक पुस्तक पढ़ती थी, रमा ने एक पुस्तक पढ़ी, सब्जेक्ट क्या आ गया, रमा। काम क्या करा उसने, पढ़ा, और क्या किया, टारगेट क्या था, एक पुस्तक। तो रमा सब्जेक्ट आ गया रीड। ये जो है आपकी रीड की जो थर्ड फॉर्म है ये ऐसे चलती है, रीड रेड रेड, मतलब R E A D read read, read पढ़ते हैं इसको, रीड रेड एंड रेड, ये आ गया आपका रीड रेड रेड। तो यहाँ पे आ गया आपका रमा आ गया सब्जेक्ट, ये आ गया आपकी वर्ब एंड अ बुक आ गया आपका ऑब्जेक्ट, यहाँ पे प्रपोजिशन नहीं लगेगी।
नेक्स्ट चलते हैं हमारे नेगेटिव सेंटेंसेस की तरफ। राम स्कूल नहीं गया, मैंने एक मकान नहीं खरीदा, रमा ने एक पुस्तक नहीं पढ़ी। राम मैंने रमा के आगे आपके, ये आगे आपके सारे सब्जेक्ट। गया, खरीदी, पढ़ी, ये आगे आपके वर्ब्स, और स्कूल, मकान और पुस्तक, ये आगे आपके ऑब्जेक्ट। आपको यहाँ से पता लग, लग जाना चाहिए। और जो आपके नहीं आया, जो यहाँ पे नहीं है, ये आगे आपके निषेधात्मक चीज़, मतलब जो नेगेटिव सेंस हमारे सेंटेंस को दे रहे हैं वो ये चीज़ आ गई। तो यहाँ पे आ जाएगा जैसे subject Ram, did not, helping verb हम लगाएंगे did not, do की सेकंड फॉर्म है did, did not. अब गया, गया मतलब गो, ऊपर हमने क्या किया था, गो का वेंट किया था, यहाँ पे हम गो को सिंपल रहने देंगे, वर्ब की first form and to school. Go के साथ भी जो है, गो या वेंट के साथ जो है वो टू प्रपोजिशन लगती है। Same I did not buy a house, buy का वैसे होता है बाई बाउट बाउट, लेकिन हमने जो है फर्स्ट फॉर्म लगानी है, तो मैंने एक मकान नहीं खरीदा, I did not buy a house. Subject आ गया, हेल्पिंग वर्ब आ गया आपका, बाई आ गई आपकी वर्ब एंड अ हाउस आ गया आपका ऑब्जेक्ट। सेम रमा ने एक पुस्तक नहीं पढ़ी, Rama did not buy a book. यहाँ पे जो है थोड़ी सी गलती हो गई है, रमा ने एक पुस्तक नहीं खरीदी या रमा ने एक पुस्तक नहीं पढ़ी, तो इसका हो जाएगा Rama did not read a book, R E A D आ जाएगा बाई की जगह। बाई खरीदना होता है यहाँ पे, पढ़ने के लिए जो है वो बाई यूज़ कर दिया है गलती से, तो यहाँ पे आएगा आपका रेड, रीड, रीड सॉरी आएगा। इसको हम पहले रीड पढ़ेंगे फिर रेड रेड पढ़ते हैं, रीड आएगा। नेक्स्ट चलते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की तरफ। क्या राम स्कूल गया, क्या तुमने राम की मदद की, क्या रमा ने एक पुस्तक पढ़ी। अब देखते हैं क्या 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 मतलब है। अब सब्जेक्ट तो हमारा आगे चला गया, क्या जो है वो इंटरोगेटिव सेंस दे रहा है, प्रश्न पूछने के लिए जो है वो यूज़ हो रहा है। तो क्या के लिए हमें पता है कि हम क्या करते हैं, जब भी क्या हो, जब भी हमने इंटरोगेटिव सेंटेंसेस बनाने हैं तो हम क्या करेंगे, पहले हेल्पिंग वर्ब को यूज़ कर लेंगे। तो हेल्पिंग वर्ब हमारा कौन सा आ गया, हेल्पिंग वर्ब हमारा आ गया डिड. डिड हमने यूज़ कर लिया। राम तुमने रमा, ये आ गया हमारे सब्जेक्ट। गया, मदद की और पढ़ी, ये आ गए हमारे वर्ब्स। स्कूल, राम की एंड पुस्तक, स्कूल राम की और पुस्तक, ये आ गए हमारे ऑब्जेक्ट। तो देखिए कैसे बनाते हैं, did helping verb आ गया, राम आ गया सब्जेक्ट, गो टू ये आ गया, गो आ गई हमारी वर्ब और स्कूल आ गया हमारा object. Did Ram go to school, did you help Ram, did Rama read a book. अब देखते हैं अगर इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस अगर हमने बनाना हो, ये होता तो ये होना था कि क्या राम स्कूल नहीं गया, तो यहाँ पे आना था डिड राम, ये आपका जो है ज-, किसी व्यक्ति का नाम है तो हम जो है कैपिटल में लिखेंगे did Ram not go to school, to school and last में sign of interrogation. I hope आपको जो है वो ये चीज़ समझ गई होगी, समझ आ गई होंगी। नेक्स्ट चलते हैं पास्ट कंटिन्यूअस Tense की तरफ। जो आपका पास्ट कंटिन्यूअस Tense है, जैसे आपको पता है कि ये जो है ये कंटिन्यूटी शो करता है, मतलब ये ऐसी चीज़ को शो करता है कि जो पास्ट में किसी समय चला हुआ था, जा-, जारी था, कि पास्ट में जो है वो किसी समय जो है वो लगातार जारी था। वाक्य के अंत में सेम, अ, प्रेजेंट कंटिन्यूस में रहा है आएगा, यहाँ पे रहा था, रहे थे, रही थी आदि आते हैं। इसका जो हेल्पिंग वर्ब होते हैं वो होते हैं आपके वाज और वर। सेम मैं आपको बताता हूँ, थोड़ी सी एक ट्रिक बताता हूँ। पहले मेथड देख लीजिए, सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगेगा। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी कौन सी गाइस, फर्स्ट फॉर्म के साथ लगेगा आपका आईएनजी और लास्ट में आ जाएगा आपका ऑब्जेक्ट। नेगेटिव के लिए subject was not were not हो जाएगा, सेम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी ऑब्जेक्ट। और इंटेरोगेटिव में क्या हो जाएगा, जो आपका हेल्पिंग वर्ब है वाज वर्ब वो पहले आ जाएगा, सब्जेक्ट आएगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, आईएनजी ऑब्जेक्ट और लास्ट में साइन ऑफ इंटेरोगेशन। अब चलते हैं अफर्मेटिव सेंटेंसेस की तरफ। अब पहले ये नोट पढ़ लीजिए कि was is used with singular numbers and were use, were is used with you and plural. अब देखिए वाज किसके साथ यूज़ किया जाता है, वाज आपका यूज़ किया जाता है सिंगुलर नंबर्स के साथ, और वर किसके साथ यूज़ किया जाता है, वर आपका यूज़ किया जाता है यू के साथ जो आपका सेकंड पर्सन है, और जो आपके प्लूरल जिनकी सेंस बनती है उनके साथ जो है वो आपका वर का यूज़ किया जाता है। तो गाइस हम देख रहे थे कि क्या होता है, देखिए वाज जो है वो सिंगुलर नंबर के साथ यूज़ होता है और यहाँ पे एक कंसेप्ट ये घूमता है कि वाज जो है वो आई के साथ भी यूज़ होता है। बाकी सारी जगह जो हेल्पिंग वर्ब आपका प्लूरल के साथ लगेगा वही आई के साथ लगेगा, लेकिन जो आपका पास्ट कंटिन्यूअस Tense रहता है उसमें आई के साथ वाज लगता है और बाकी वर जो है वो यू और प्लूरल सभी के साथ लगता है और वाज जो है सिंगुलर और आई के साथ लगता है। लेकिन एक कंडीशन ऐसी भी रहती है जहाँ आई के साथ वर लगता है। अब वो कंडीशन कौन सी होती है मैं आपको बताता हूँ। देखिए नोट डाउन कर लीजिए गाइस, ये चीज़ जो है वो लिखना बहुत ज़रूरी है और आपको जो है मोस्टली इसी चीज़ में जो है वो एग्जामिनर कंफ्यूज करेगा, एग्जामिनर जो है वो इसी चीज़ में घुमाएगा। आई के साथ वर कब लगता है? आई के साथ वर लगता है आपका, देखिए जब आपकी जो है नॉन रियल सिचुएशन रहेगी, जो मतलब रियलिटी से जिसका कोई वास्ता नहीं होगा, ऐसे आपकी इमेजिनरी सिचुएशन होगी या आपकी हाइपोथेटिकल सिचुएशन होगी, मतलब परिकल्पित सिचुएशन रहेगी। अब हाइपोथेटिकल सिचुएशन क्या होती है? हाइपोथेटिकल सिचुएशन आपकी वो होती है कि जो सिचुएशन जो है वो इमेजिनरी सिचुएशंस होती हैं, जो सिर्फ और सिर्फ हमारे सोच द्वारा, हमारी परिकल्पना, हमारी पल-, परिकल्पना द्वारा जो है वो निर्पि-, निर्मित होती हैं, उसको बोलते हैं हाइपोथेटिकल सिचुएशन। एक और चीज़ होती है कि, अ, आई के साथ वर्क कब यूज़ होता है कि something that is not true, कुछ ऐसी चीज़ जो सच नहीं हो, और जब जो है हम कुछ ऐसा विश करते हैं कि काश ऐसा सच हो जाए, जैसे कि I wish I were prime minister, मेरी इच्छा है कि मैं प्रधानमंत्री होता। और ये आगे ये आपका ऐसे हो सकता है कि if I were chief minister तो मैं ऐसा ऐसा काम करता, अगर मैं मुख्यमंत्री होता। मतलब आपकी हाइपोथेटिकल सिचुएशन आई, आपकी जो है वो पूरी की पूरी परिकल्पना आई, आप जो है किसी चीज़ को परिकल्पित कर रहे हैं, किसी चीज़ को इमेजिन कर रहे हैं।
तो आपको कंसेप्ट क्लियर है। ऐसे तो हम आई के साथ जो है वो वाज यूज़ करेंगे, लेकिन जो है जब आपकी हाइपोथेटिकल सिचुएशन आ गई या इमेजिनरी जो चीज़ आ गई तो आई के साथ जो है वो हम जाएंगे वर के साथ। वर के साथ जो है वो, अ, आई के साथ जो है हम वर का यूज़ करेंगे। जैसे कि अगर मेरी इच्छा है कि मैं प्रधानमंत्री होता, I wish I were prime minister, या मतलब यदि मैं मुख्यमंत्री होता, if I were chief minister, तो आपकी हाइपोथेटिकल सिचुएशन आ रही है। अब देखते हैं यहाँ पे, मोहन एक पुस्तक नहीं पढ़ रहा था, Mohan was not reading a book. Guys आप खुद ढूंढिए, सब्जेक्ट क्या आ गया हमारा, मोहन करता, वाज क्या आ गया, हेल्पिंग वर्ब, नॉट क्या आ गया आपका, नॉट आया आपका, सॉरी पहले हम जो अफर्मेटिव सेंटेंसेस थोड़े देख लेते हैं, तो थोड़ा मेरे माइंड से स्किप हो गया। देखिए मोहन एक पुस्तक पढ़ रहा था, Mohan was reading a book, subject क्या आया मोहन, वाज क्या आ गया आपका हेल्पिंग वर्ब, रीडिंग क्या आ गया आपका, आपका आ गया वर्ब, रीडिंग रीड और I N G लगा के रीडिंग बन गया, और अ बुक आ गया आपका ऑब्जेक्ट। सेम मोहन तुम वे आ गए आपके जो है वो सब्जेक्ट, एक पुस्तक, मेरी प्रतीक्षा और स्कूल, देखिए ये आ गए आपके ऑब्जेक्ट, और पढ़ रहा था, कर रहे थे, जा रहे थे, ये आ गए आपके verbs. Mohan was reading a book, तुम मेरी प्रतीक्षा कर रहे थे, you were waiting for me, waiting for me, wait के साथ हमेशा प्रपोजिशन आपकी आएगी for. They were going to school, go के साथ टू बताई, वेटिंग के साथ क्या आती है प्रपोजिशन आपकी फॉर। वे स्कूल जा रहे थे, they were going to school, कि वे स्कूल जा रहे थे, they were going to school, going के साथ क्या प्रपोजिशन आई आपकी टू। सेम यहाँ पे भी नेगेटिव सेंटेंसेस में ऐसा है, Mohan was not reading a book, you were not waiting for me, they were not going to school. यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ पे हमने सिर्फ जो है वो not add किया, क्यों, नेगेटिविटी सेंस को शो करने के लिए सिर्फ नॉट जो है वो हमने ऐड किया, बाकी एज it is जो है ऊपर जो मैंने आपको बताया वैसे ही हम रख लेते हैं। सब्जेक्ट सब्जेक्ट सब्जेक्ट, ये आ गया आपके हेल्पिंग वर्ब, नॉट जो है नेगेटिविटी के लिए, रीडिंग वेटिंग गोइंग आके verbs, a book for me और टू स्कूल आगे हमारे क्या है, ये आगे हमारे ऑब्जेक्ट्स। नेक्स्ट आते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की तरफ। क्या मोहन एक पुस्तक पढ़ रहा था, was Mohan reading a book. इसमें जो है वाज, वर और वर हम जो हम क्या करेंगे, सब्जेक्ट से पहले जो है वो ये उठा देंगे, क्यों, ताकि जो है इंटेरोगेटिव सेंटेंस का जो है एक सेंस आ सके, उसकी जो है एक आभास हो सके, हो सके जो आपकी प्रश्न सूचक जो वाक्य है, जो प्रश्न का आभास हो सके कि हमसे जो है वो प्रश्न पूछा जा रहा है या क्वेश्चनिंग की सेंस में जो है वो कोई सेंटेंस है। क्या मोहन एक पुस्तक पढ़ रहा था, सब्जेक्ट क्या आया मोहन, रीड क्या आ गया आपका वर्ब, I N G लगा के बना देंगे हम रीडिंग, और पुस्तक, एक पुस्तक क्या आया अ बुक, ये आ गया ऑब्जेक्ट। पढ़ने को क्या बोलते हैं रीड। नेक्स्ट क्या, तुम मेरी प्रतीक्षा कर रहे थे, प्रतीक्षा को बोलते हैं वेट। इसकी जो अगर थ्री फॉर्म ऑफ वर्ब पे चलना हो तो वेट का होता है वेट, वेटेड, वेटेड। क्या तुम मेरी प्रतीक्षा कर रहे थे, were you waiting for me, ये आ गया। क्या वे स्कूल जा रहे थे, जाना आपको पता है गोइंग मैंने बता दिया, गो वेंट गॉन होता है। Were they going to school. अब अगर इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव सेंटेंस अगर आपका रहता तो क्या बनना था, क्या वे स्कूल नहीं जा रहे थे, वर they not going to school, were they not going to school, ये आ जाना था गोइंग टू स्कूल, सेम ऐसे। अब नेक्स्ट चलते हैं। आई होप आपको जो है वो ये समझ आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं पास्ट परफेक्ट Tense की तरफ। अब आपका पास्ट परफेक्ट Tense क्या बोलता है गाइस? पास्ट परफेक्ट Tense जो है वो ऐसे कार्य को व्यक्त करता है जो मतलब आपके पास्ट में अगर आपने दूसरा कार्य शुरू किया उससे पहले ही वो वाला काम जो है वो ख़त्म हो चुका था। जो आपका कंटिन्यूस है वो इस चीज़ को शो करता है कि आपने एक और कोई काम मान लीजिए स्टार्ट कर भी लिया, फिर भी जो है वो आपका काम जो है वो लगातार चला हुआ था। लेकिन परफेक्ट Tense ये बोलता है कि अगर आपने कोई पास्ट में काम शुरू किया होगा तो उससे पहले जो पिछले वाला काम है वो ख़त्म हो चुका होगा। इसमें क्या होता है, वाक्य के अंत में चुका था, चुके थे, चुकी थी या लिया या आद, लिया था आदि आते हैं। गाइज मैं पहचान आपको इसलिए बता रहा हूँ, कई मेरे साथी बोलेंगे कि क्या बच्चों की तरह पढ़ा रहा है। गाइज मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि पहचान को लेके बहुत मिस्टेक होती है। कल को आप स्कूल्स में जाएंगे, टीचर बनेंगे, तो आप कैसे बच्चों को पढ़ाएंगे जब, जब आपको जो है पहचान खुद ही पता नहीं होगी। मान लीजिए आपने जो है बीएड कर रखी है, डीएलएड कर रखी है, कुछ भी कर रखा है अपने आसपास वालों के लिए, तो आप जो है वो एक टीचर है। मान लीजिए आपसे कोई पूछ ही लेता है कि इस Tense का क्या रहेगा, तो फिर अगर आप बगलें झांकेंगे तो ये चीज़ अच्छी नहीं लगती है। आपको जो है Tense टिप्स पे याद होने चाहिए, उनकी पहचान, उनके हेल्पिंग वर्ब और उनकी जो है फॉर्मेशन हमने कैसे करनी है, ताकि आपका जो है एक जो आपकी पर्सनैलिटी का एक मैसेज आता है, एक अच्छा मैसेज आता है कि नहीं यार बंदा पढ़ा है तो इसको जो है वो थोड़ा बहुत नॉलेज भी है। इसलिए मैं Tense के ऊपर जो है वो ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ। देखिए इसका मेथड क्या रहता है, सब्जेक्ट होता है, इसमें हेल्पिंग वर्ब आपका होता है हैड। नो मैटर आपका जो है सिंगुलर है, प्लूरल है, कुछ भी है, एक्स वाई जेड कुछ भी, हम इसमें सिर्फ एक ही यूज़ करते हैं हैड, और वर्ब की आती है थर्ड फॉर्म। वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएंगे और हैड लगाएंगे। Subject plus had plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ये आ गया आपका अफर्मेटिव या सिंपल के लिए। नेक्स्ट आते हैं subject plus had plus not negative के लिए, और हैड अगर पहले आ गया तो आपके इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के लिए, और अगर इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव देखने हो तो हैड प्लस सब्जेक्ट के साथ आ जाएगा नॉट, उसके बाद हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएंगे। आइए गाइस कुछ हम सेंटेंसेस देखते हैं, उसके बाद जो है वो हम ज़्यादा डिटेल में समझ पाएंगे। सिंपल सेंटेंसेस पहले देखते हैं। मैं अपना कार्य पूरा कर चुका था। सब्जेक्ट क्या आया, मैं। क्रिया क्या आई, कर चुका था, मतलब चुका था, आपकी वर्ब आ गई चुका। और उसके बाद क्या आया, ऑब्जेक्ट क्या आ गया, अपना कार्य या कार्य ऑब्जेक्ट आ गया। तो I subject had helping verb finish. देखिए चुकने को मतलब हमने जो, मैंने जो है वो क्या किया, पूरा कर लिया, काम जो है क्या किया, पूरा कर लिया। तो पूरा करने को क्या बोलते हैं हम, फिनिश। फिनिश बोलते हैं पूरा करने को। तो थर्ड फॉर्म आएगी, फिनिश का होता है finish, finished, finished. I had finished my work, अपना कार्य, अपना कार्य जो है ऑब्जेक्ट आ गया, I had finished my work. Same, हम सभी प्रश्न हल कर चुके थे, हम आ गया आपका सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट क्या आया आपका? कर चुकना, ठीक है, सॉरी हल कर चुकना, हल कर, हल कर लिया था, मतलब हल जो है वो हमारा वर्ब आ गया और ऑब्जेक्ट क्या आ गया? सभी प्रश्न है, प्रश्न जो है ऑब्जेक्ट हमारा टारगेट आ गया। तो क्या आएगा? हम जो है वी सब्जेक्ट, हैड सब्जेक्ट आ गया, हैड आ गया helping verb, we had solved, जो हल करना है उसको बोलते हैं solve, S O L V E, और थर्ड फॉर्म सेकंड फॉर्म क्या बनती है? सॉल्ड, और थर्ड फॉर्म भी क्या रहती है इसकी? Solved. We had solved all the questions. Subject helping verb, sorry helping verb, ये आ गई आपकी मेन वर्ब, और ये जो है ऑल द क्वेश्चंस आपके आगे, ये आ गया ऑब्जेक्ट। राधा स्कूल जा चुकी थी, subject helping verb main verb and school. Radha had gone to school, go went gone मैंने आपको बताया था, Radha had gone to school. अब आगे देखते हैं नेगेटिव सेंस थोड़ी सी देख लेते हैं। मैं अपना कार्य पूरा नहीं कर चुका था, हम सभी प्रश्न हल नहीं कर चुके थे, राधा स्कूल नहीं जा चुकी थी। आई वी राधा आ गए subject, had not had not had not आपका आ गया helping verb, finish solved and आपका गॉन आ गया जो आपकी मेन वर्ब है माई वर्क, और यहाँ पे स्किप हो गया है all the questions and to school आ गए हमारे क्या आया ऑब्जेक्ट। अब गाइज आपको जो है खुद से सेंटेंस देख के पता लग जाना चाहिए कि कौन सी चीज़ के ऊपर हम डिस्कस कर रहे हैं और कौन सी चीज़ जो है वो यहाँ पे हो रही है। तो क्या आएगा? I had not finished my work, we had not solved all the questions या all the sums, Radha school नहीं जा चुकी थी, Radha had not gone to school, go went gone. Next चलते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस थोड़ा सा हम देखते हैं। क्या तुम फुटबॉल खेल चुके थे, क्या अध्यापक आ चुका था, क्या मोहन घर पहुंच चुका था। तो गाइज अब मैं बार बार क्या का यूज़ आपको नहीं बताऊंगा कि किस सेंस में यूज़ करते हैं। देखिए, क्या तुम फुटबॉल खेल चुके थे, क्या आया? यू आया आपका जो है यहाँ पे जो आपका सब्जेक्ट है वो यू आया। यहाँ पे आया द टीचर, सिंगुलर है, मोहन जो है वो भी सिंगुलर है, यू जो है सेकंड पर्सन है, प्लूरल के लिए यूज़ होता है। यहाँ भी ऊपर आप देखेंगे वी हैड नॉट सॉल्व, हम सभी प्रश्न हल नहीं कर चुके थे, यहाँ भी प्लूरल है, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, सिंगुलर प्लूरल सभी के साथ जो है वो हम क्या यूज़ कर रहे हैं, हैड यूज़ कर रहे हैं। क्या तुम फुटबॉल खेल चुके थे, सब्जेक्ट क्या आया तुम, क्या जो है वो आपकी इंटेरोगेशन को शो कर रहा है, तुम क्या आ गया सब्जेक्ट। खेलना, खेल चुकना, खेलना क्या आ गया हमारा वर्ब, मेन वर्ब, और फुटबॉल क्या आ गया हमारा ऑब्जेक्ट। तो कैसे बनेगा हैड, क्या, क्या की सेंस शो करने के लिए जो आपका हेल्पिंग वर्ब है हमने पहले लगा दिया हैड, यू आ गया आपका सब्जेक्ट, प्ले, खेलने को क्या बोलते हैं play, then play played played, ये होती है इसकी second and third form. Play की सेकंड, सेकंड फॉर्म आती है प्लेड और थर्ड फॉर्म भी आती है प्लेड, और ऑब्जेक्ट क्या आ गया फुटबॉल, और लास्ट में क्या है साइन ऑफ इंटेरोगेशन। नेक्स्ट आता है क्या अध्यापक आ चुका था, हैड द टीचर कम। देखिए यहाँ पे जो है आ चुका, ये आपकी मेन वर्ब भी है और ऑब्जेक्ट का काम भी कर रही है। अध्यापक जो है वो सब्जेक्ट है। अब आप बोलेंगे कि पीछे तो बता रहा है कि मेन जो मेन वर्ब है आज आ चुका मतलब आ गया, लेकिन ऑब्जेक्ट कहाँ गया? तो गाइस कई बार जो हमारी मेन वर्ब होती है वो हमारे ऑब्जेक्ट का काम भी करती है, तो आपको वो चीज़ ध्यान रखनी है और ध्यान से जो है किसी भी चीज़ को अटेम्प्ट करना है।
क्या अध्यापक आ चुका था? हैड पहले लगा दिया द टीचर, अध्यापक के साथ जो है वो हम टीचर के साथ हमेशा द लगता है, हैड द टीचर कम। आपको पता है आने को बोलते हैं कम, फिर इसकी सेकंड फॉर्म बनती है came, C A M E, come came, and third form दोबारा आती है कम केम कम, तो इसके लिए यहाँ पे आ गई थर्ड फॉर्म कम और लास्ट में साइन ऑफ इंटेरोगेशन। आगे क्या मोहन घर पहुँच चुका था? अब देखिए यहाँ पे वैसे ही सब्जेक्ट आ गया, पहुँच चुकना आ गया आपका मेन वर्ब और घर आ गया हमारा object destination. Had Mohan reached home, reach आता है पहुँचने के लिए, तो रीच की सेकंड और थर्ड फॉर्म बनती है reached reached. Had helping verb, Mohan आ गया सब्जेक्ट और रीच्ड आ गया आपका मेन वर्ब और होम आ गया आपका object. Had Mohan reached home, अगर same as interrogative plus negative बनाना होता तो क्या करते हम, क्या अध्यापक आ चुका था, क्या अध्यापक नहीं आ चुका था, तो इसका बनना था हैड, अब अध्यापक आना था द टीचर, शॉर्ट में लिख रहा हूँ द टीचर, एकदम से हमने नॉट लगा देना, सब्जेक्ट के बाद एकदम से नॉट लगा देना, चाहे आगे जो मर्जी हो। सब्जेक्ट के एकदम बाद जो है हम क्या करते हैं, सब्जेक्ट के इमीडिएट बाद जो है हम लगा देते हैं आपका not. Had the teacher not come और लास्ट में आ जाना था आपका साइन ऑफ इंटेरोगेशन। तो आपको जो है वो इसको इस तरह से अटेम्प्ट करना है। नेक्स्ट चलते हैं हमारे पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस की तरफ, जो हमारा जो है यहाँ पे चलते हैं पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। उससे पहले हम एक चीज़ देख लेते हैं कि इसका जो है वो यूज़ कहाँ कहाँ होता है। एक आपकी इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है जो आपकी अपूर्ण है, जो आपकी इच्छा पूरी नहीं हुई है उसको पूरा करने के लिए। जैसे I wish I had worked hard, काश मैंने जो है या मे, मैं मतलब मेरी इच्छा है कि मैंने जो है वो कड़ी मेहनत की होती। और नेक्स्ट आता है I wish I had listen to the principal's advice, मतलब मतलब काश मैंने जो है वो प्रिंसिपल की एडवाइस, प्रिंसिपल की सलाह को जो है वो माना होता है। एडवाइस का मतलब होता है सलाह, सलाह को जो है सुना होता, लिसन होता है सुनना। अब ये मतलब पछतावा प्रकट कर रहा है, तो उस सेंस में भी जो है वो आपका परफेक्ट टेंस का जो है वो पास्ट परफेक्ट टेंस का जो है वो यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं आपके पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। इसकी पहचान क्या होती है? इसकी पहचान गाइज होती है कि वाक्य के अंत में समय के साथ रहा था, रहे थे, रही थी आदि आते हैं। उसमें आता है समय के साथ प्रेजेंट जो आपका परफेक्ट कंटिन्यूअस है उसमें आता है समय के साथ रहा है, यहाँ पे रहा था, रहे थे, रही थी आदि आते हैं। और जो आपका ये पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस होता है, मतलब जो ऐसे कार्यों को व्यक्त करता है जो भूतकाल में आरंभ होकर और लंबे टाइम तक भूतकाल में ही जारी रहा हो। इसके रूल्स होते हैं, मेथड्स होते हैं। सब्जेक्ट यहाँ पे हैड के साथ ध्यान देने वाली बात है, हमने लगाना है हैड के साथ बीन। हमने हैड के साथ जो वो बीन लगा देना है। बीन किस लिए लगाते हैं? बीन हमने पिछले जो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में भी लगाया था। बीन जो है वो इसकी कंटिन्यूटी को शो करने के लिए, बीन इसलिए लगाया जाता है इसकी कंटिन्यूटी को शो करने के लिए। Subject plus had been plus इसमें जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगेगा। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी है और चुपचाप से आपने आईएनजी लगा देना है परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense में, लेकिन पहले आपको जो इसकी पहचान पता होनी चाहिए। लास्ट में ऑब्जेक्ट सिंस फॉर का कंसेप्ट मैंने आपको बहुत अच्छे से बता दिया है, एक चार्ट के थ्रू बताया है, तो I hope कि आपको जो है उसमें कोई परेशानी नहीं होगी, आपको जो है वो उसमें कोई कमी नहीं आ रही होगी, आपको जो है उसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी। फिर भी आपको कोई दिक्कत आ रही है तो मैं जो है आप मुझे कमेंट करिए, फिर मैं जो है और बेटर तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूँगा। बाकी जिसने पिछली वीडियो नहीं दी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है वो लिंक दे दूंगा, मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है, प्लेलिस्ट में जाइए, इंग्लिश की वीडियोस देखिए। जो मेरे साथी टेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए जो है वो Psychology की 19 से 20 वीडियोस मैंने वहाँ पे बना के डाली हुई हैं। मेरी ये आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप उस उन वीडियोस को देख लेंगे तो आपको जो है जो ये टेट HP बोस ने नोटिफाई किया हुआ है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी Psychology सेक्शन के लिए। बाकी जेबीटी वालों को यहाँ से इंग्लिश का मैक्सिमम पोर्शन यहीं से कवर होगा। जो आपके पुलिस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी इंग्लिश का पोर्शन जो मैं करवाऊँगा वहीं से कवर होगा। जो आपके सबॉर्डिनेट बोर्ड HPSSB के एग्जाम होते हैं उनके जो एग्जाम्स में 10-12 क्वेश्चन इंग्लिश के आते हैं वो भी यहीं से कवर होगा। पहले आप Tense सीखिए, फिर जो है वो आपको कैप्सूल या ट्रबल शूटिंग की वीडियोस भी होंगी, लेकिन उसके लिए आपको Tense का नॉलेज होना ज़रूरी है। तो आइए चलते हैं, आपको सब्जेक्ट जो आपका मेथड है वो पता चल गया, जो आपका नेगेटिव है, हैड और बीन के बीच में हमने नॉट लगाना है, और इंटेरोगेटिव में हैड सब्जेक्ट, और मैंने बोला था कि आपको जो सब्जेक्ट के बाद बीन आएगा, और इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव में had plus subject plus as it is non. हमने क्या करना, नॉट, हमने क्या करना होता है कि जैसे हमने नेगेटिव में लगाया had not been, same pattern यहाँ पे रखना होता है। तो यहाँ से अगर हैड उठ के यहाँ पे आ गया इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव में, तो नॉट को हमने ऐसे ही एज it is subject के बाद डाल देना होता है। तो आइए चलते हैं, देखिए since point of time for period of time की पीरियड दे रखा है, point of time exact period का मतलब होता है जो अनिश्चित हो, सर्टेन ना हो, और पॉइंट होता है जिसका हमें पता हो। अफर्मेटिव सेंटेंसेस आपके कौन से देखिए देखेंगे। मोहन दो घंटे से फुटबॉल खेल रहा था, Mohan had been playing football for two hours. अब देखिए मोहन आ गया सब्जेक्ट, हैड बीन आ गया आपका हेल्पिंग वर्ब, प्ले आ गया आपका मेन वर्ब, आईएनजी लग के बन गया प्लेइंग, फुटबॉल आ गया आपका ऑब्जेक्ट, एंड फॉर आ गया आपका यहाँ पे टाइम को शो करने के लिए, और टाइम आ गया टू आवर्स। जो आपका फॉर, जो सिंस फॉर जो है वो हम क्या करते हैं टाइम को शो करने के लिए, टाइम को डिनोट करने के लिए। रमा सोमवार से पुस्तक लिख रही थी, रमा सब्जेक्ट आ गया, हैड बीन क्या आया सोचिए, helping verb, very good. Writing आपका आ गया मेन वर्ब, बहुत अच्छे। अ बुक सिंस मंडे, अब देखिए सिंस क्यों लगाया, क्योंकि मंडे है, मंडे हमें डेफिनेट है कि इसी वीक का रहा होगा। टू आवर्स हमें पता नहीं है कि जो है वो उसने आज खेला, पिछले कल खेला या परसों खेला, लेकिन मंडे जो है, मंडे अभी की बात हुई रिसेंटली।
हम आपकी दो घंटे से प्रतीक्षा कर रहे थे। We had been waiting, wait आ गया आपका helping verb, for you for two hours. अब इन्होंने ये नहीं बोला कि पिछले दो घंटे से, तो ऐसे होना था सिंस लास्ट टू आवर्स। तो वो दो घंटे उन्होंने पिछले कल वेट करा होगा या आपका परसों वेट करा होगा, वो हमें डेफिनेट नहीं है। इस चीज़ का जो है फॉर और सिंस में मैक्सिमम बच्चों को कन्फ्यूजन होती है, तो यहाँ पे जो है वो आपने ध्यान रखना है। अब चलते हैं हमारे नेगेटिव सेंटेंसेस की तरफ। Mohan had not been playing football for two hours. देखिए Mohan had not been playing football for two hours, Mohan दो घंटे से फुटबॉल नहीं खेल रहा था। हैड के साथ नॉट लगाया, बाकी हमने एज इट इज़ रख दिया। रमा सोमवार से एक पुस्तक नहीं लिख रही थी। Rama had not been writing a book since Monday. Write आपका जो है वर्ब आती है, I N G लग गया। वैसे राइट का अगर हम देखेंगे कि राइट की थ्री फॉर्म ऑफ वर्ब में क्या रहता है, तो इसका आता है write, wrote, written. Write W R O T E wrote और written W R I double T E N written, और प्ले का आता है आपका प्ले, प्लेड, प्लेड। हम आपकी दो घंटे से प्रतीक्षा नहीं कर रहे थे। We had not been waiting for you for two hours. Wait आता है आपका वर्ब, वर्ब के साथ साथ इसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म बनती है waited, waited, W A I T E D, waited and waited. देखिए गाइज, आप अगर आपको Tense करने हैं, वॉइस एक्टिव पैसिव वॉइस करने हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच जिसको हम नरेशन बोलते हैं, अगर वो करने हैं तो उसके लिए जो है वो आपको ये थ्री फॉर्म ऑफ वर्ब्स का थोड़ा मतलब कंप्लीट नॉलेज जो है वो होना बहुत ज़रूरी है। अब नेक्स्ट इसके लिए जो है वो आपको कुछ selected three form of verbs के ऊपर एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा जो मैक्सिमम आपकी जो है वो यूज़ होती है। नेक्स्ट आते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के ऊपर। क्या पहले लग गया अब आपको बताने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि आपको ऑलरेडी पता चल गया कि हम क्या क्यों लगाते हैं। क्या मोहन दो घंटे से फुटबॉल खेल रहा था? हेड क्या है आपका? Helping verb. मोहन क्या आया? वेरी गुड, सब्जेक्ट आपके मन में क्लिक हो गया होगा। अब ये मत सोचना कि ये पागल हो गया पढ़ा रहा है तो इसका दिमाग घूम गया है, इसको धूप ज़्यादा लगी है। नहीं, मुझे पता है कि बहुत सारे जो मेरे साथी हैं उनके मन में एकदम से क्लिक कर गया होगा कि मोहन सब्जेक्ट है, जो मोहन है वो हमारा सब्जेक्ट है। बीन जो है वो कंटिन्यूटी के लिए है, और प्ले क्या है आपका, प्लेइंग क्या है आपकी मेन वर्ब आई, फुटबॉल क्या है आपका ऑब्जेक्ट। बहुत बढ़िया। And for two hours, for क्या आया, हमने टाइम को डिनोट करने के लिए लगाया, और टू आवर्स क्या आ गया हमारा टाइम स्पैन। देखिए ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे से, बहुत अच्छी प्रोग्रेस है आप लोगों की। ऐसे ही करते चलिए और जो है नोट्स बनाते चलिए, और इसको जो है दो तीन बार अगर आप रिवाइज करेंगे तो आपको जो है Tense कभी नहीं भूलने वाले। और अगर आपको Tense कभी नहीं भूलेंगे तो आपकी इंग्लिश इतनी स्ट्रांग हो जाएगी, इतनी पक्की हो जाएगी। अगर आप पूरी वीडियोज़ देखेंगे, ढंग से रहेंगे, ढंग से पढ़ेंगे, तो आपकी इंग्लिश जो है वो इतनी पक्की हो जाएगी कि आप इंग्लिश में जो है वो कन्वर्सेशन कर पाएंगे। ये मेरे, ये मेरा विश्वास है कि आप इंग्लिश में जो है कन्वर्सेशन करने के लायक हो जाएंगे। और लास्ट में हमने लगा दी साइन ऑफ इंटेरोगेशन, ये नहीं भूलना है, ये भूल गए थे आप लोग।
भूले थे ना, देखो पता होता है मुझे। क्या रमा सोमवार से एक पुस्तक लिख रही थी? Had Rama been writing a book since Monday. Rama क्या आया जी? सब्जेक्ट। बीन कंटिन्यूटी के लिए राइट, रोट रिटर्न राइट, आगे आपका वर्ब आई एन, जो प्लस आई एन जी लगाया हमने तो बन गया writing a book since Monday. ठीक है, अ बुक, एक बुक आ गई हमारी ऑब्जेक्ट, और सिंस मंडे, मंडे से, मंडे हमें पता है। और लास्ट आता है had the teacher been teaching since morning, क्या अध्यापक सुबह से पढ़ा रहा था? Has the teacher been teaching since morning. Since हमने क्यों लगाया? क्योंकि जो है अध्यापक जो है वो एक ही दिन पढ़ा सकता है, ऐसा नहीं कि वो चार दिन लगातार, मतलब वो मान लीजिए आज की सुबह पढ़ाने लगा तो वो चार दिन लगातार बिना सोए बिना खाए बिना पिए जो है वो पढ़ाता ही रहेगा, नहीं जी, वो पढ़ा सकता है सुबह से लेकर शाम तक, लेकिन लगातार जो है ट्वेंटी फोर आवर्स जो है वो नहीं पढ़ा सकता, because he is also a human being, he is not God, और उसके पास वो सुप्रीम पावर्स नहीं है कि वो जो है लगातार पढ़ाता रहे। तो गाइस देखिए यहाँ पे जो है वो इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव अगर एक हम देखें, क्या रमा सोमवार से एक पुस्तक नहीं लिख रही थी? हैड रमा, रमा के साथ ही हम क्या लगा देंगे? नॉट, हमारा काम खत्म। वाकई एज, एज इट इज़ लगा देना, been writing a book since Monday, ये आपका हो गया। अब देखते हैं कि इसका यूज़ किस लिए लिख रखा है। किसी ऐसे कार्य को व्यक्त करने के लिए जो भूतकाल के किसी निश्चित समय से पहले शुरू हुआ, उस समय चल रहा था तथा समाप्त नहीं हुआ। और ये जो है he had been reading a book for five hours, मतलब पाँच घंटे तक जो है वो उसने लगातार क्या किया था, आपकी बुक पढ़ी थी। तो गाइस फ्यूचर टेंस जो है वो हम कल डिस्कस करेंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप जो है वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ दबा के शेयर कीजिए। बाकी जो मेरे साथी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपको पता है कि थोड़ी सी अगर आप सपोर्ट दिखाते हैं तो मोरल बूस्ट होता है आपके लिए और वीडियोस जो है वो बनाने का दिल करता है। तो ठीक है गाइस, आज के लिए बहुत पका लिया मैंने आपको, sorry and thank you so much, have a nice time.